तो दोस्तों, आज बनाते हैं बिना साबुदाना भिगोए समा के चावल और साबुदाना से आज हम बनाने वाले हैं बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट कम तेल का ये बहुत ही टेस्टी नाश्ता व्रत के लिए, जिसे आप हर बार बनाना चाहो। तो चलिए फिर बनाते हैं। उसके लिए हमने एक कटोरी समा के चावल, आज मैं कटोरी से आपको बता रही हूँ ताकि हर कोई इसको आसानी से बना सके। और वन फोर्थ कटोरी यानी समा के चावल का हमें चौथा हिस्सा इस तरह से हमें साबुदाना लेना है। अब इसको हमें मीडियम या लो टू मीडियम करते हुए ये इसको इसको हमें भून लेना है। और देखिए सिर्फ तीन से चार मिनट लगेगा और ये आसानी से भुन जाएगा। ये देखिए जब ये भुन जाते हैं ना तो इसमें से एक सौंधी सी खुशबू भी आती है और इनका कलर भी हल्का सा चेंज हो जाता है। जो समा के चावल है ना गाइस, देखिए वो वाइट वाइट हो जाते हैं, तो इससे आपको पता लग ही जाएगा। और इसका अंदर अगर थोड़ा बहुत मॉइस्चर भी होगा तो वो भी ख़त्म हो जाएगा। अब देखिए ये अच्छे से भून चुका है। गैस की फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है। अब हम इसे निकाल लेंगे अलग बर्तन में, ये क्योंकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। आप चाहे तो इसे इसी पैन में भी रख सकते हैं, लेकिन फिर उसको टाइम लगेगा ठंडा होने में। तो देखिए मैंने इस तरह से अलग प्लेट में निकाल दिया है। अब इसको थोड़ा सा हम फैला देंगे ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। चलिए इसे छोड़ देते हैं। थोड़ी ही देर में ये देख सकते हैं आप, अच्छे से ये ठंडा हो जाता है। ये देख सकते हैं। अब हम इसे ग्राइंड कर सकते हैं। अब इसको हम ग्राइंड करेंगे ना तो एकदम ये फाइन हो जाएगा, फाइन पाउडर में बन जाएगा। तो चलिए फिर मिक्सी के जार में डाल देते हैं और फटाफट से इसको हम पाउडर बना लेते हैं। तो चलिए इसको देखिए मैंने पाउडर बना लिया है। ये देख सकते हैं आप, एकदम फाइन पाउडर बन जाता है। अब हम इसी जार में क्या करेंगे ना, इसी के साथ में हम मिला देंगे दही। तो दही मैंने लिया है एक कटोरी और साथ ही में हम डाल देंगे स्वादानुसार नमक और एक बार इसको फिर से चर करके ले, देखिए इस तरह से। और अब इसके बाद हम डालेंगे पानी। तो पानी भी मैंने लिया है एक कटोरी। परफेक्ट नाप है गाइस, इसी नाप से हमें रखना है, इसीलिए मैं कोई भी कटोरी या कप सेट कर लीजिए और इसी से आप नाप रख लीजिए। तो ये देख सकते हैं इसी तरह का हमें बैटर चाहिए और ये बहुत जल्दी हो जाता है। मिक्सी की जार में करने से और भी ये आसान हो जाता है, हमको ज़्यादा फेंटने या मिलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अलग बर्तन में निकाल लेंगे एक बाउल में और ये देख सकते हैं आप, मैं आपको अब इसकी कंसिस्टेंसी दिखाती हूँ। ये देखिए इसी तरह की होनी चाहिए, ना ज़्यादा गाढ़ी ना ज़्यादा पतली, देख सकते हैं। और ये जो नाश्ता है गाइस, आप बिना व्रत की बना के खाओगे इतना टेस्टी बनता है। तो देख सकते हैं अब ये अच्छे से हो चुका है। अब इसको हम थोड़ा रेस्ट करने देंगे पाँच दस मिनट। तब तक हम कर लेते हैं आगे की तैयारी, जिसके लिए लिया है मैंने मिक्सी का जार, छोटा वाला जो चटनी वाला जार आता है वही। अब इसमें मैंने लिया है एक टेबल स्पून भुनी हुई मूंगफली, कुछ हरी मिर्च, कुछ अदरक, थोड़ा सा हरा धनिया, थोड़ा सा जीरा। आप इसमें मतलब व्रत के लिए है तो आप इस इन चीज़ों में जो भी आप व्रत में चीज़ें नहीं खाते हो उसे स्किप कर सकते हैं। अब इसको हम हल्का सा दरदरा सा इस तरह से इसको पीस लेंगे। ये देखिए जितना भी पीस सके उस तरह से। अब इसको करते हैं साइड में। अब देख लेते हैं हमारा ये जो बैटर है ये कैसा है।
ये देखिए, एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी है गाइस, देख सकते हैं आप। चलिए इसी बैटर में अब हम वही मिक्सचर डाल देते हैं जो हमने अभी भी बनाकर तैयार किया है। ये देखिए, फटाफट से इसको हम डाल देते हैं। बिल्कुल आप चाहे तो इसमें बारीक कट करके भी मिर्ची ले सकते हैं और अगर क्रश किया हुआ मूंगफली के दाने हैं तो उसे डाल सकते हैं। अब देखिए, ये जो मैंने लिए है ये है आलू। कच्चा आलू को मैंने एकदम फाइन कट कर लिया है, जिस तरह से हम प्याज वगैरह कट करते हैं ना, वैसे ही इसको कट कर लिया है। इस तरह से करके ही आप डालना, कद्दूकस करके नहीं डालना, इससे ही ना बहुत बढ़िया टेस्ट आता है और आलू भी जल्दी से पक जाता है। अब थोड़े सा मैंने काली मिर्च का पाउडर डाल दिया है और थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। बहुत ज़्यादा हमें इसमें कुछ और डालने की ज़रूरत नहीं है। ये इससे ही आप सिंपल तरीके से बनाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। अब इसको हम इस इस तरह से अच्छे से मिला लेंगे सारी चीज़ों को और बस अब इसको ये जो कंसिस्टेंसी है ये बिल्कुल सही है। अब इसमें हमें और कुछ ज़्यादा मिलाने की ज़रूरत नहीं है। पानी की मात्रा लेकिन आप ज़रूर ध्यान रखना, पानी ज़्यादा नहीं मिलाना गाइस। अगर आपके पास दही बहुत ज़्यादा गाढ़ा है तब आप एक कटोरी पानी लेना, अगर पतला है तो आधा कटोरी पानी लेना, इस तरह से नाप रखना। अब मैं डाल रही हूँ इसमें खाने वाला सोडा और इसमें थोड़ा सा एक चम्मच पानी जितना हम डालकर इसको अच्छे से मिला लेंगे ताकि जो सोडा है वो जल्दी से एक्टिव हो जाए। बस इसी तरह से इसको हल्का सा मिला लेंगे और ये देख सकते हैं बबल्स आ गए हैं। अब चलते हैं गैस की तरफ, जहाँ मैंने रख दिया है तड़का पैन, क्योंकि आज हम इसको तड़का पैन में बना रहे हैं। आप कोई भी कढ़ाई में बना सकते हैं, पैन में बना सकते हैं, आप इसे तवे पर भी बना सकते हैं। तो इससे क्या होगा ना, थोड़ा सा इसका शेप भी बहुत अच्छा आएगा और दिखने में भी बहुत लाजवाब दिखेगा और जल्दी से पक जाएगा। तो इसमें मैंने डाल दिया है आधा चम्मच जितना ऑयल। इसको हम चारों तरफ इस तरह से फैला लेंगे, देखिए। और थोड़े से मैं डाल रही हूँ इसमें सफ़ेद वाले तिल। तिल जैसे चटक जाए फिर हम डाल देंगे एक चम्मच भर के ये बैटर, देख सकते हैं बस। और अब इसको हम ऊपर से ढक देंगे, किसी भी बर्तन से आप इसे ढक दीजिए, देखिए। और बस एक से डेढ़ मिनट किसके बाद आप चेक कीजिए, देख सकते हैं कितना फुला फुला हमारा ये नाश्ता बना है। हल्का सा इसके ऊपर से भी हम ऑयल इस तरह से लगा लेंगे बस, और इसको हम पलट देंगे। देख सकते हैं, वाह कितना मस्त इसका लुक आया है और खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो इसी तरह से हम इसे एक दो मिनट, एक दो मिनट में अलट पलट करके अच्छे से सेक लेंगे और बस ये बहुत ही जल्दी बन जाता है। और इस तरह का नाश्ता आपने आज तक कभी व्रत में बनाया नहीं होगा गाइस, तो एक बार ज़रूर ट्राई करना। और इस तरह से आप व्रत के लिए बहुत ही झटपट और बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनाकर रेडी कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा इसमें समय नहीं लगता है, 10 से 15 मिनट में हमारा ये नाश्ता बन करके रेडी हो जाता है। देख सकते हैं। चलिए इसको हम निकाल लेते हैं। तो मैंने इसको दही और हरी चटनी के साथ सर्व किया है। आप इसको बिना चटनी बिना दही के भी खा सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। अभी आपने देखा ही मैंने जो तड़का पैन है उसको अलग जगह ले जाके, मतलब उसको मैंने फट झटकार दिया है ताकि जो तेल थे वो हम निकाल लें, क्योंकि अगला जो नाश्ता हम बनाएं वो यूनिक और टेस्टी बने, इसीलिए। तो देख सकते हैं बस उसी तरीके से आपको बना लेना है। और गाइस ये इसको ज़्यादा बिल्कुल समय नहीं लगता है, बहुत जल्दी बन जाता है। और इस तरह का यूनिक नाश्ता अगर व्रत में बनाकर खाएंगे तो ऐसा नाश्ता तो आप बिना व्रत के भी बनाकर खाओगे, ये मेरी गारंटी है। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर ज़रूर बताना। आप मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, यानी आप किस गांव से हैं, किस शहर से हैं, उसका नाम भी ज़रूर मेंशन करना ताकि हमें पता तो चले कि हमारी रेसिपी कहाँ कहाँ देखी जा रही है। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से कर दीजिए गाइस, क्योंकि ऐसे यूनिक रेसिपीज़ मैं लाती रहती हूँ। तो एंजॉय कीजिए ऐसे ही यूनिक रेसिपी को और ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को प्रेस कर दीजिए ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ तो तुरंत घंटी बज जाए। चलिए अब इसको देख सकते हैं मैंने सर्व कर लिया है और मैं आपको अब इसको तोड़कर बताऊंगी। बहुत ही सॉफ्ट स्पंजी नाश्ता हमारा बनता है, जालीदार। ये देखिए, ये देख सकते हैं इडली से बेटर है। इडली भी आप इससे बना सकते हैं, मैंने ऑलरेडी वीडियो डाल चुकी हूँ। इडली, अप्पम, सारी चीज़ें मैंने इसमें व्रत में बनाई हैं और उसका वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, ज़रूर चेक कीजिए। ऐसे ही यूनिक और टेस्टी नाश्ते की रेसिपीज़, सब्जियों की रेसिपीज़, बहुत सारी रेसिपीज़ हम ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं, उन्हें भी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी रेसिपीज़ कैसी लगती है। तो गाइस एंजॉय कीजिए इस टेस्टी से व्रत वाले नाश्ते को। चलिए फिर मिलेंगे ऐसी ही आसान रेसिपी में अगली वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.